करने के लिए बेस्ट हेयर पैक बता रही हूँ।
बहुत ही सिंपल वीडियो है, लेकिन बहुत ही कमाल का वीडियो है दोस्तों। आप एक बार करिएगा, अगर आपको रिजल्ट ना मिले तो आप इस चीज को कभी भी मत फॉलो करिएगा, ठीक है। चलते हैं वीडियो की तरफ, बताती हूँ कि बालों में जान लाने के लिए, नई जान लाने के लिए, प्राण लाने के लिए इसमें भाई क्या करना है। वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और अपना प्यार दीजिएगा। और
नमस्कार दोस्तों, ये ले लीजिए एक चायदानी और उसमें पानी ले लीजिए एक गिलास। एक गिलास पानी लेने के बाद उसमें डाल दीजिए एक चम्मच मेथी। मेथी को बताने की ज़रूरत नहीं है दोस्तों कि मेथी आपके बालों के लिए क्या है, एक वरदान है, ये कमाल का रिजल्ट देती है। और दूसरी चीज़ प्याज डाली है, जो कि चाहे जितने गुच्छे में गुच्छे बाल अगर आपके टूट रहे हैं दोस्तों, तो प्याज ही एक ऐसी चीज़ है जो बालों का गिरना कंट्रोल कर सकती है, वो भी एक हफ्ते के अंदर। तीसरी चीज़ करी पत्ता डाला है, वो भी बहुत ज़्यादा फ़ायदा करता है, बालों में डार्कनेस लाता है। चौथी चीज़ डाल रही हूँ एक चम्मच भर करके चावल। चावल तो जा-, जानते हैं कोरियन ब्यूटी, कोरियन बालों के लिए, जापानीज में जितने लोग हैं सब चावल ही बालों के लिए इस्तेमाल करते हैं। पांचवी चीज़ है जो कि है कलौंजी, जो कि कहा जाता है कि जो है गंजे सर पे भी बाल उगा देती है कलौंजी। और मानना पड़ेगा दोस्तों, मतलब कलौंजी ऑयल, हर चीज़ कलौंजी फ़ायदा करती है। और लास्ट चीज़ शायद इसमें जा रही है आंवला पाउडर, शायद नहीं जा ही रही है, ठीक है। तो दो चम्मच मैंने आंवला पाउडर इसमें डाल दिया है। आंवला पाउडर इस पृथ्वी का वरदान है, बालों के लिए वरदान है, अमृत है बालों के लिए, डार्कनेस डालने में, आपकी ग्रोथ बढ़ाने में, हर चीज़। अब सबको उबाल करके जब आधा हो जाए तो ये बनता है आपका मैजिकल सीरम बालों के लिए। बहुत ही अच्छा सीरम बन के तैयार हो गया है। इसको चम्मच से या कॉटन से अपने बालों के जड़ों में आप इसको लगाइए। उसके बाद लास्ट दूसरी वीडियो भी मैं आपको दिखाऊंगी कि आपको क्या करना है। इसको चम्मच से लगाइए, चाहे जैसे लगाइए, मसाज करिए और रात भर के लिए छोड़िए ज़रूर। कोई भी सीरम अगर है तो जब रात भर के लिए छोड़ी जाती है तो उसका तभी अच्छा एक रिजल्ट मिलता है दोस्तों। आप लगा के देखिएगा, एक हफ्ते बाद आप कहेंगे कि दोस्त आपने क्या ही बता दिया, गजब का सीरम ये बता रही हूँ। और जो दूसरी चीज़ बताने जा रही हूँ वो भी बहुत ही अच्छी चीज़ होगी। जब आपके बाल कमज़ोर हो जाएं, झड़ जाएं, झड़ने लगें, झाड़ू जैसे बाल हो जाएं, ये लगे कि ये इन बालों के साथ मैं किस पार्टी में जाऊं, कहाँ जाऊं, ये तो सब गुच्छे पे गुच्छे निकलते ही जा रहे हैं। दोस्तों जो मैं बता रही हूँ, हो सकता है कि आपने आजमाया ना हो, एक बार आजमाइएगा, उसके बाद आज आप, आप जो है अपने बालों का टेक्सचर देखिएगा कि मतलब आपको लगेगा कि मैं अपने बालों पे हाथ ही फेरती रहूं।
तो ये है सबसे मैजिकल चीज़ है, ये है चिया सीड। चिया सीड के बारे में तो आप जानते होंगे, वेट लॉस के बारे में मतलब सुने होंगे कि वेट लॉस के लिए चिया सीड फ़ायदा करता है। लेकिन दोस्तों चिया सीड बालों के लिए भी बहुत ज़्यादा फ़ायदा करता है। और ये दूसरी चीज़ है अलसी। ये दो चीज़ जिसमें जिसमें भी स्टार्च बनता है, चाहे चावल हो, मेथी हो, अलसी हो, वो चीज़ समझ लीजिए कि आपके बालों के लिए वरदान है। वही चीज़ आप समझ लीजिए जब ये इसका पानी आपके बालों में, ये इसका मतलब हेयर पैक आपके बालों में लगेगा, अंदर जड़ तक जा कर के जो पोषण मिलेगा ना, उसी तरह से होगा जिस तरह से हम लोग जब कोई अच्छी चीज़ खाते हैं तो मन को बड़ी खुशी मिलती है। और किसी पौधे में, गमले में पानी डाल दिया जाए सूखे हुए, तो आप दूसरे दिन देखिए वो कैसे खिला खिला सा रहता है। वही सेम बालों का हाल होता है। जब कोई अच्छी चीज़ जाती है ना तो बाल दो ही चार दिन बाद आपके खिले खिले से खुशी खुशी से नज़र आने लगते हैं। तो चिया सीड एक चम्मच डाल दीजिए और अलसी इसमें एक चम्मच डाल दीजिए। इसको अच्छी तरह से उबलने दीजिए। बहुत थिक जेल मत बनाइएगा, नहीं फिर छानते भी नहीं बनता, लगाते भी नहीं बनता है। तो आप इसको थोड़ा सा उबलने दीजिए, एक इसका जेल तैयार हो जाएगा। ठीक है, जब जेल तैयार हो जाए दोस्तों तो आपको क्या डाल के लगाना है वो मैं आगे आपको वीडियो में बता रही हूँ। इसके फ़ायदे अनेक हैं। हफ्ते में अगर वीक में आप इसे एक बार कर सकते हैं तो काफ़ी है, क्योंकि बालों को पोषण देने के लिए अगर एक बार उसको ऐसा भोजन, ऐसा पानी बालों को दिया जाएगा ना, तो बालों के अंदर तक ग्रोथ जो है ना वो भी खुशी से झूम उठेंगी। ये बन चुका है, छन्नी ले लीजिए और इसको छान लीजिए। देखिए बहुत ज़्यादा थिक जेल नहीं बना है कि आपसे छानते ना बने, गरम गरम में ही छान लीजिएगा तो बहुत ही अच्छा इसका जो है सीरम निकल आएगा। देखिए बहुत अच्छा चल रहा। अगर आपको छन्नी से न बने तो आप जो है किसी मलमल के कपड़े से भी इसको छान सकते हैं। और जो ये बचा है ना दोस्तों, इसको पीस करके आप इसका हेयर मास्क भी लगा सकते हैं या तो अपने चेहरे में एक फेस मास्क बना सकते हैं। अब देखिए इतना सारा जेल निकल आया है। अब इसमें आपको डालना है बालों को बहुत ही अच्छा पोषण देने वाला शहद, जो बालों के लिए कम से कम वीक में एक बार शहद तो अपने बालों में लगाना चाहिए, चाहे दही के साथ लगाइए, चाहे किसी भी चीज़ के साथ लगाइए। और इसमें पड़ेगा थोड़ा सा नारियल तेल। और जो मैं ये बता रही हूँ दोस्तों ना, इसको आप लगाने के बाद कस के मसाज करने के बाद चोटी बना लीजिएगा। चोटी बनाने के बाद आप रात में सो जाइएगा, उस दिन बाल बिल्कुल भी मत धोइएगा, यकीन माने। और आप जब दूसरे दिन बाल धोएंगे, क्योंकि किसी भी चीज़ को मतलब अंदर जब जाएगा ना, उसको एक रात का समय देना चाहिए कि उसको अच्छी तरीके से उसके अंदर स्कैल्प के जो रोम छिद्र होते हैं उसके अंदर ये जा सके। ठीक है, दो घंटे के अंदर कैसे जाएगा, नहीं जाएगा। बस ऐसे मांगो खोल खोल के, मांग खोल खोल करके लगा लीजिए और इसको अच्छी तरीके से लगाने के बाद दूसरे दिन आप बालों को धो दीजिए और फिर अपने बालों की चमक देखिएगा, शाइनिंग देखिएगा। आप यही कहेंगे कि अरे बहुत ही अच्छा है ये तो। आपको कभी पार्लर जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। बस रिक्वेस्ट एक ही है कि वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब।